नमस्कार मित्रो दूरस्त एवं मुक्त शिक्षा और संस्कृति की आवाज ये है उतराखन मुक्त विद्याले का कम्मिनिटी रेडियो हेलो हल्दवानी 91.2 मेगा हैट की फ्रेक्वेंसी पर आप इस रेडियो को सुन पा रहे हैं दोस्तों आपके अपनी रेडियो हेलो हल्दवानी ने हिंदी दिवस के मौके पर एक सापता हीक शरंखला शुरू की है हिंदी के तमाम आयामों पर हम उस तरंखला के दहत बात कर रहे हैं आज हम बात करेंगे कि सोसल नेटवरकिंग साइट के जरिये उसमें फेस्बुक है चुचर है ब्लॉग है यूट्यूब चैनल्स हैं उन्होंने कितना हिंदी को ग्लोबल बनाया है कितना हिंदी को जीवित रखा है कितना हिंदी को आम जीवन से जोड़ा है इस पर आज हम बात करेंगे क्योंकि पूरा एक जो हिंदी का पूरा परिद्रिश्य है जो हिंदी के बिद्वान है कई सारे लोग रोना रोते हैं कि हिंदी खत्म हो रही है हिंदी अतकचरी हो गई है उसमें कई तरह के शब्द शामिल हो गई है हमको शुद्ध हिंदी बोलनी चाहिए तो हिंदी दीवस की मौके पर या फिर हिंदी से लगाव रखने वाले कई तरह के लोग इस तरह की भावशिवानी अकसर करते रहते हैं हालांकि यह चिंता बहुत कम समय तक रहती है कुछ कुछ चिंता रहती है कि हिंदी अतकचरी हो गई है जबकि जो सोसल एक्सपर्ट हैं जो ब्लॉगर हैं वो कहते हैं कि हिंदी ग्लोबल हो गई है बहराल लेकिन अगर हिंदी का कहीं विवहार में प्रैक्टिकल में भला होता नजर आ रहा है तो उसमें इंटरनेट के हिंदी ब्लॉगों का मुझे लगता है कि एक बहुत ही एहम रूल है हिंदी ब्लॉक्स के माधियम से हिंदी भाषा और साहितिकी मुझे लगता है कि दिन दूनी और रात चोगुनी प्रगती हो रही है आए दिन दर्जनों की संख्या में नई नई ब्लॉक्स बन रहे हैं और सबसे मज़ेदार बात यह है कि उन ब्लॉक्स को वो पाठक वर्ग भी पढ़ रहा है जिसने हिंदी पत्री का तो दूर उसके बारे में कभी सुना भी नहीं था तो यानि कि हम कह सकते हैं कि हिंदी का एक नया संस्क्रन है ये ब्लॉग और एक नया पाठक वर्ग है और फेस्बुक ने ब्लॉगों के प्रचार प्रसार के लिए एक बहुत बहतरीन प्लेटफॉर्म मोहया कराया है और खुद फेस्बुक की जो चोटी-चोटी टिप पढ़ियां होती है मुझे लगता है कि उनने हिंदी को ज्यादा लोकप्री बनाया है तो भला इससे अच्छी प्लब्धी और क्या होगी हिंदी के लिए इससे अच्छी दिन और क्या हो सकते हैं हिंदी के लिए वैसे अगर बाजार की जरूरतों की बात करें तब भी हिंदी कहीं पीछे नहीं हुई है हम देखते हैं कि जब से भारत में तेजी से साखसरता दर बड़ी है नबे के दशक के बाद से लगातार अगबारों का प्रशार बहुत जादा हुआ है अब देखे हिंदी अख़बारों ने अपने कितने नई बहुत संस्क्रणों का आगाज कर दिया है, नई ने संस्क्रण जन्म ले रही है, धिरूम पत्रिकाएं हिंदी में निकल रही है, धिरूम ब्लॉक्स हैं, यूट्यूब चैनल्स हैं, तो ये सब इसी का परिणाम है कि ह तो इसे हिंदी के भावश्य पर प्रसन सेनने जो लोग लगाते हैं, मुझे लगते हैं उनका मुह बंध होता है, क्योंकि एक नए तरह की हिंदी आज हमारे सामने है, जिसको लोग अपना रहे हैं, जो बोलचाल की हिंदी है, और ये भी एक तथ्य है, ये फैक्ट है दोस्तो भूमंडली कृत हो चुके समाज में, उसका एक नया रूप हमें देखने को मिलेगा, इस हिंदी में अंग्रेजी के धेरों शब्द जो आम बोलचाल में इस्तिमाल मात हैं, वो शब्द भी शामिल होंगे, और हम इसी तरह से हिंदी को बचा सकते हैं, और अकर हम वाकई में शब्द हिंदी की वकालत करते हैं, तो वो दिन दूर नहीं है, जब हिंदी हमें दम तोड़ती हुई नजर आएगी, क्योंकि आज हिंदी के अस्तित्यों के लिए इस तरह से एक बड़ा खत्रा है, कि हम हमें उसे सर्वाइब कराना है, तो हमें उसके तोड़ तरीके थोड ये नजरिया रखना ज़्यादा बहतर होगा कि तमाम भाशाओं से लेकर हिंदी ने खुद को समुर्ध किया है और खुद को प्रगतिशील बनाया है, पिसले 10-15 सालों में अंग्रेजी के बढ़ते वर्चस्व के बावजूद हिंदी को कोई खत्रा नहीं है, दोस्तों अगर आप मानते हैं कि आज भी अंग्रेजी का ही बोलबाला है, तो आप सोची ना कि जो बाजार है, आप देखी बाजार किस भाशा के माध्यम से भारत की 700 करोड की आबादी तक पहुँच रहा है, आप टीवी खोड़िए, हर पांच मिनिट में जो विज्यापन आते हैं और जनता तक अगर विज्यापन पहुचाने हैं, अगर व्यापार करना हैं तो आपको जनता की भाशा को अपनाना होगा, तो यही वज़ा है कि जो विज्यापन आज हमें हिंदी में दिखाई देता है, वही डब होकर भोजपूरी में और तमाम लोकल भासाओं में हम सुन सकते हैं, तो मुझे लगता है कि यह न तो हिंदी के खत्रे का यह दौर है और नहीं यह लोक भाशाओं के खत्रे का दौर है, यह इन भाशाओं के उभरने का दौर शुरू हुआ है, लोक जागरूख हो रहे हैं अपनी भाशा, अपनी बोली, अपनी जड़ों, अपनी संस तुस्तों हमने बात की हिंदी के प्रसिद साहित्तिकार डॉक्टर लक्ष्मान सिंग बैच्रोही जी से वो कहते हैं कि जब भी कोई नई शैली प्रचलन में आती है तो लोगों को डर लगने रगता है। तो लोगों ने पाली और ब्रहमी अपना ली। इसलिए भाषा व्याकरण से संचालित नहीं हो सकती। नई प्रियोगों को अतकचरापन कहना गलत है। दोस्तो वहीं वरिष्ट कवी लिलाधर जगूरी कहते हैं कि हिंदी को लेकर कई लोग शोकमुद्रा में बैठे हुए हैं। और ये वे लोग हैं जो हिंदी को स्तानी भाषा के लिए खत्रा मानते हैं। स्तानी भाषा में अगर दम होता है तो वो सता ही फलफूल जाती है। हर देश और भुगोल को एक कौमन भाषा की जरूरत होती है। हर देश और भुगोल को एक कौमन भासा की जरूरत होती है हिंदी को आज सामाजिक जीवन और बाजार फैला रहे हैं वो कहते हैं कि दुनिया के सभी देश अपनी अपनी भासा में रोटियां खा रहे हैं और एक भारत है जो अभी भी अंग्रेजी मानसिक्ता से उबर नहीं दोस्तों अगर हम डर रहे हैं कि हिंदी खत्म हो जाएगी आने वाले समय में और हिंदी के साथ जो हम संस्कृति को जोड़ते हैं वो भी खत्म हो जाएगी तो समय आधुनिक होता है समाज आधुनिक्ता की और बढ़ता है लेकिन आधुनिक होने का मतलब यह नहीं होता है क कि हम अपनी भाषा को भूल रहे हैं, आधुनिक्ता अगर एक सही वे में अगर आगे बढ़ रही है, तो अपनी भाषा, अपनी संस्किर्टी, अपनी असमिताओं को सहे इस्ते वे आगे बढ़ती है, तो जो खत्रे जो आशंकाएं नजर आ रही हैं, उनके लिए हमें यहां करना चाहिए, कि हम सही माइने में लोगों को आधुनिक बनाएं, हम विचारों में लोगों को आधुनिक बनाएं, तो हमें एक सही आधुनिक्ता की तरफ अपने लोगों को बढ़ाना होगा हमें उन्हें विचारशील बनाना होगा, तरकसंगत बनाना होगा तो तब हमें न तो हिंदी भाषा का खत्रा होगा, न अपनी बोलियों का खत्रा होगा तो दोस्तों ये थी हिंदी पर एक छोटे सी बातचीत, अगर आपको पसंद आई हो तो अपना फीडबेक हमें जरूर दीजीगा, हमारा यूट्यूब चैनल है, फेस्बूक पेज है, हेलो हल्द्वानी नाम से, तो इसी के साथ अपनी रेडियो मित्र सुनीता भासकर को ये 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 नामस्कार